वेल हेलो दोस्तों, इस तरह का मैसेज जो आता है Canara Bank digital Rupee का इस्तेमाल करने में, तो ये किन यूजर्स को आ रहा है? सबसे पहली बात कि देखिए, जिनका जो है केनरा बैंक में अकाउंट नहीं है, यानी कि केनरा बैंक यूजर्स का, मान लो आप एक अदर्स बैंक के यूजर हो, केनरा बैंक में आपका अकाउंट ही नहीं है, कभी आपने अकाउंट ही ओपन नहीं किया, चाहे वो किसी भी प्रोसेस हो, ऑनलाइन ऑफलाइन कोई मैटर नहीं करता, चाहे आपका वो करंट अकाउंट हो, सेविंग अकाउंट हो, कोई भी अकाउंट हो, अगर आपका अकाउंट नहीं है तो आपको जो है digital_rupee ऐप में केनरा बैंक के परमिशन नहीं दिया जाएगा कि आप जो है अकाउंट ओपन करें। यहाँ पर ऑटोमेटिकली शो कर दिया जाएगा कि आपका जो है अकाउंट ही नहीं है, आपका केवाईसी कंप्लीट नहीं होगा। अगर आपका केनरा बैंक में अकाउंट होता है उसके बाद ही आपको जो है परमिशन मिलेगा कि CBDC central bank digital currency Canara bank में आपका स्वागत है और इससे जो है आप इस्तेमाल कर पाओगे। लेकिन यहाँ जो हमें देख रहे हैं, जो हमें मैसेज हुआ है उसके माध्यम से हमें यही पता चल रहा है कि केनरा बैंक में जिनका अकाउंट नहीं है वो Digital currency का यूज़ नहीं कर पाएंगे। हाँ, वैसे अगर आपका अदर्स में, मान लीजिए स्टेट बैंक में है तो स्टेट बैंक सभी यूजर्स को मेल कर रही है, अगर आपका मेल नहीं भी आया फिर भी प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड करके यूज़ कर सकता हूँ, चेक कर सकता हूँ। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने इनका जो है केनरा बैंक का फुल रजिस्ट्रेशन वाला वीडियो डाल चुका हूँ कि आप लोग कैसे स्टेप बाय स्टेप रजिस्टर्ड कर सकते हैं। जिनका सिर्फ केनरा बैंक में अकाउंट है, मैं पहले ही बोल दूँ कि जिनका सिर्फ केनरा बैंक में अकाउंट है वही यूजर्स जो है रजिस्टर कर पाएंगे, और जिनका अकाउंट नहीं है केनरा बैंक में उस यूजर्स का जो है रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं होगा। इसी तरह का मैसेज शो करेगा कि आपके मोबाइल नंबर पे कोई भी हमें जो है केनरा बैंक का अकाउंट प्राप्त नहीं हुआ है। इसके लिए हमें जो है आपको आगे बढ़ने का परमिशन, यानी कि केनरा बैंक में digital_rupee वॉलेट एक्टिवेट करने का ऑप्शंस नहीं देंगे। तो जब तक आप लोग केनरा बैंक में अकाउंट ओपन नहीं करोगे तब तक आपको परमिशन मिल जाएगा। और जिस यूजर्स का अकाउंट है केनरा बैंक में वो जो है बिंदास कर सकता है। किसी का मान लो अकाउंट है फिर भी नहीं हो रहा है तो उनको मोबाइल नंबर अपडेट करवाना पड़ेगा, इसके अलावा कोई उपाय नहीं है। I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। Thank you so much. Channel को सब्सक्राइब करे बिना नहीं जाएगा क्योंकि सब्सक्राइब करने से नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। Thank you.